क्या आप भी जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द, कमर दर्द, कंधे के दर्द से परेशान रहते हैं? किसी भी प्रकार का दर्द हो, आज मैं आपके साथ 3 ऐसे घरेलू नुस्खे शेयर करने वाली हूँ जिसको इस्तेमाल करने के बाद आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। और ऐसे नुस्खे हैं जिन्हें आप आसानी से घर में मौजूद चीज़ों से बना सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसा दूध जिसे आप जोड़ों के दर्द के लिए लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। साथ ही मैं यहाँ पर एक चाय बताने वाली हूँ जिसको आपको डेली पीना है और इससे भी आपको अपने जोड़ों के दर्द में बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। एक मालिश का या दर्द का तेल बोल सकते हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। इसे यूज़ करने पे भी आपका दर्द बिल्कुल गायब हो जाएगा।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो आ जाते हैं पहले नुस्खे पर। इसके लिए एक पैन रखेंगे, इसके अंदर हमें दूध डालना है। यहाँ पे आपको लो फैट दूध का इस्तेमाल करना है क्योंकि बहुत बार वज़न की वजह से भी हमारे घुटनों में, जोड़ों में दर्द होने लगता है। दूध के अंदर आधा चम्मच हम हल्दी डालेंगे। जो हल्दी होती है जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही कारगर है। अगर आपके पास कच्ची वाली हल्दी हो तो वो यूज़ करेंगे और भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहेगा। उसे जैसे हम अदरक कूटते हैं ना, ऐसे कूट के डाल दीजिएगा। मीठे के लिए यहाँ पे मैं धागे वाली मिश्री का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप शुगर पेशेंट हैं तो इसके अंदर 2 आपको क्या करना है, खजूर डाल देने हैं। अब इस हमें अदरक कुचल के डालनी है या फिर आप इसे कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। जो अदरक होती है वो भी जोड़ों के दर्द के लिए, घुटनों के दर्द के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होती है। यहाँ पे मैंने इस दूध को अच्छे से उबाल लिया है ताकि जितनी भी चीज़ें हमने डाली हैं सबके फ्लेवर्स दूध के अंदर आ जाएं। अच्छे से उबालने के बाद हमें गैस को बंद कर देना है और इस दूध को कैसे लेना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो चलिए इसे छान लेते हैं। यहाँ पे मैं दूध को छान रही हूँ। ये एक गिलास के करीब दूध है और इस दूध को आपको रात को सोने से पहले लेना है जिससे ये दूध पूरी रात अपना असर दिखा सके। और साथ में हल्की फुल्की आपको एक्सरसाइज भी करनी है। कई बार क्या होता है, हमेशा बैठे रहने से भी हमारे घुटनों में या जोड़ों में दर्द हो जाता है। अगर उसमें थोड़ी बहुत मूवमेंट होगी तो आपका दर्द बहुत जल्दी ठीक होगा। तो इस दूध को आपको डेली रात को सोने से पहले लेना है और साथ ही मॉर्निंग में थोड़ी सी एक्सरसाइज करनी है, आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा।
चलिए अब आ जाते हैं सेकंड रेमेडी पे। तो यहाँ पे हम एक चाय तैयार कर रहे हैं, जिसके लिए एक कप मैंने पानी लिया है या एक गिलास आप पानी ले सकते हैं। अब इसके अंदर दूसरी चीज़ जो मैं ऐड कर रही हूँ वो है मेथी दाना। जो मेथी दाना होता है घुटनों के दर्द या किसी प्रकार का दर्द आपको है उसके लिए बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। तो एक चम्मच भर के मैंने ये मेथी दाना डाल दिया है। और इसका मैं दूसरा तरीका भी आपको बताती हूँ। अगर आप चाय नहीं बनाना चाहते तो रात को एक गिलास पानी में मेथी दाना भिगोकर छोड़ दीजिए, सुबह उस पानी को पी लीजिए और मेथी दाना को चबा के खा लीजिए, तो भी वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। पर यहाँ पे आज हम चाय बना रहे हैं। मेथी को अच्छे से उबलने देंगे। मेथी का जो कलर है वो पूरा पानी के अंदर आ जाएगा, पानी आपका येलो कलर का यानी पीला हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस पानी को अच्छे से उबाल देना है ताकि ये एक कप रह जाए, क्योंकि हम यहाँ पे चाय बना रहे हैं। चलिए इसे छान लेते हैं। छानने के बाद आप देखेंगे इसका जो कलर आपको दिख रहा है वो पीले रंग का दिख रहा है, क्योंकि मेथी का पूरा फ्लेवर इस पानी में आ चुका है। अब ये जो हमारा पानी बना है मेथी का, ये बहुत ज़्यादा कड़वा है, तो इसे थोड़ा सा मीठा करने के लिए मैं यहाँ पे शहद का इस्तेमाल कर रही हूँ। शुगर पेशेंट क्या कर सकते हैं, इसके अंदर जब हमने मेथी उबाली थी तभी आप खजूर भी डाल सकते हैं और खजूर के साथ इसको उबाल के उससे चाय बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसके अंदर डाल दिया है शहद एक चम्मच और आधा नींबू हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। इससे ये हमारा डाइजेशन भी इम्प्रूव करेगा। बहुत बार गैस जब हमारी बॉडी में बनती है उसकी वजह से भी जोड़ों का दर्द होता है। और ये जो चाय है ये आपको अपनी जो नॉर्मल चाय आप लेते हैं उसको स्किप करके, यानी उसको नहीं लेना है, उसकी जगह डेली मॉर्निंग में ये चाय आपको पीनी है और कुछ ही दिनों में आप देखेंगे आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलने वाला है। आपका मोटापा भी घटेगा, गैस एसिडिटी की दिक्कत भी कम होगी, साथ ही जोड़ों का दर्द भी आपका कम हो जाए। अब आते हैं तीसरी रेमेडी पे, जिसमें मैं आपके साथ एक दर्द का तेल शेयर कर रही हूँ। इसके लिए आधा कप आपको सरसों का या तिल का तेल इस्तेमाल करना है। पैन में डाल देंगे, गैस को एकदम लो पे रखेंगे। इसमें पाँच से छः लहसुन की कलियाँ बारीक काट के डाल देंगे। हल्का हल्का इसे पकने देंगे, गैस को तेज नहीं करना। मेथी दाना डालेंगे एक टीस्पून के करीब। जैसे कि मैंने बताया मेथी दाना जो होता है जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। इसे धीमी आंच पे हमें पकने देना है। अगली चीज़ जो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ वह है एक चम्मच अजवाइन। जो अजवाइन होती है काफ़ी गर्म होती है। ये जो अगर इसे हम खाते हैं तो पेट की गैस ख़त्म होती है और इसे अगर हम लगाते हैं तो हमारे दर्द को ये खींच लेती है। आधा चम्मच हल्दी डाल हल्दी में एंटीबायोटिक, एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये हमारे जो दर्द है उसे खींचने में बहुत ज़्यादा मदद करती है, सूजन को कम करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। अगली चीज़ जो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ वो है प्याज। यहाँ पे एक छोटी प्याज मैंने इस तरह से रफली काट ली है, इसे डाल देंगे। और जो प्याज होती है ये भी दर्द को, सूजन को कम करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। मैंने और भी नुस्खे आपके साथ ऑलरेडी शेयर किए हुए हैं, अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं पूरी लिस्ट, प्लेलिस्ट डाल दूँगी, आप चेक कर लीजिएगा। अब यहाँ पे मैंने अदरक का टुकड़ा डाला है, इसे बारीक कुचल लिया था, आप चाहे तो कद्दूकस करके भी या बारीक काट के भी डाल सकते हैं। अदरक जो होती है, जैसे मैंने ऑलरेडी बताया, दर्द को कम करती है। थोड़ी सी हींग डालेंगे, जो हींग होती है वो भी हर प्रकार के दर्द को खींचने में मदद करती है। साथ ही अगर गैस एसिडिटी की वजह से भी आपका दर्द हो रहा है तो उसे भी ये कम करती है। अगली चीज़ जो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ वो है लौंग। चार से पाँच लौंग हमें डालनी है। जितनी भी चीज़ें मैं इसके अंदर डाल रही हूँ सभी गर्म तासीर की है। जब इसे हम अपने दर्द पे, अपनी सूजन पे अप्लाई करते हैं तो ये तेल बहुत ज़्यादा राहत देता है, आपके दर्द को जड़ से निकाल देता है। इसे धीमे धीमे आंच पे पकने देंगे। एक दालचीनी का टुकड़ा भी मैंने इसमें डाल दिया है। और यहाँ पे गैस को बिल्कुल भी तेज नहीं करना, जितनी धीमी आंच पे ये तेल पकेगा उतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगा। इसे पकने देते हैं और अभी भी आप देख सकते हैं जो प्याज लहसुन है उसका कलर चेंज नहीं हुआ है। इसे तब तक पकाना है जब तक कि इसका जो कलर है वो हल्का सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कलर चेंज हो चुका है, जला नहीं है। बहुत लोग जला देते हैं और उस तेल को लगाते हैं और कोई फ़ायदा नहीं है उसको लगाने का। गैस बंद कर लेंगे और इस तेल को छान लेंगे। अब इस तेल को आप किसी भी कांच के कंटेनर में ठंडा करके स्टोर करके रख सकते हैं। कैसे इसे अप्लाई करना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। जब इस तेल का टेम्परेचर इतना हो जाए कि आप इसमें हाथ डाल सकें, आपको क्या करना है, जहाँ पे भी आपको दर्द हो रहा है, सूजन है, वहाँ पे पहले सिकाई कर लीजिए किसी भी चीज़ से। उसके बाद इस तेल को आपको अप्लाई करना है। हल्का गर्म होना चाहिए, ठंडा तेल नहीं अप्लाई करना है, हल्का गर्म जितना आप सह सकें उतना गर्म आपको ये तेल अप्लाई करना है। और इसके बाद मोटे कपड़े से इसे लपेट देना है इस एरिया को, ताकि यहाँ पे बिल्कुल भी हवा ना लगे। तो इन तीनों रेमेडीज़ को आप ट्राई करिए, आपको बहुत आराम मिलेगा। आज का वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा।